अरे वाह, 100% स्पेस लवर्स सुनीता विलियम्स को क्यों अडोर करते हैं? क्योंकि उनकी जर्नी तो कमाल की है, सुनीता विलियम्स सिर्फ एक एस्ट्रोनॉट नहीं, एक रास्ता दिखाने वाली है 1998 में नासा ने इन्हें चुना और तब से सुनीता की अचीवमेंट्स रिकॉर्ड्स तोड़ती ही जारी 2006 तु 2007 में उन्होंने ISS पर 195 दिन बिताए, जो किसी महिला द्वारा की गई सबसे लंबी स्पेस फ्लाइट का वर्ल्ड रिकॉर्ड है और बस इतना ही नहीं, उन्होंने सेवन्थ स्पेस वाक्स भी किये हैं, यानि ISS के बाहर 50 घंटे से ज्यादा समय है जरा सोचिए, स्पेस की विशालता में तैरते हुए, ISS के जरूरी कामों में हाथ बंटाना 2012 में वह ISS एक्सपेडिशन 32-33 की कमांडर बली और बड़ी खूबसूर्ती और समझदारी पे लीड किया लेकिन सुनीता का मिशन यहीं नहीं रुपता, अब वह नासा के कमर्शल क्रू प्रोग्राम की अहम हिस्सा है स्पेस एक्स और बोईंग के साथ मिलकर नए स्पेस क्राफ्ट बनाने में लगे हुई है सुनीता विलियम्स उन सभी के लिए प्रेरणा है जो साइंटिस्स बनना चाहते हैं खास कर महिलाओं और माइनोरिटीज के लिए उनकी जर्नी दिखाती है कि मजबूत इरादे और जुनून के साथ सितारे भी हमारी पहुँच में आ सकते हैं इंस्पायर्ड रहो स्पेस लवर्ज हिशी